इंसुलिन नहीं दिया जा रहा है उनके सेहत के साथ खिलवार किया जा रहा है और अगर एक सुगर के मरीच को इंसुलिन समय पे ना दी जाए तो उसके लिए ये जीवन मौत का सवाल हो जाता है और उनके जीवन के साथ खिलवार किया जा रहा है उनको जान से मारने की साजिस रची जा रही है मैंने पहले भी कहा था केजरिवाल जी के खिलाफ एक गैरा सड्यंत्र है और वही काम किया जा रहा है जिस व्यक्तिने दिल्ली के लोगों के लिए बिजली पानी सिक्षा स्वास्त का इंतजाम किया जिस केजरिवाल ने लोगों को फ्री दवाएं देने का का किया आज देखिए कि इतनी जालिम सरकार इस देश के अंदर है जो केजरिवाल जी को दवाएं नहीं उपलब्द करा रही है इंसुलिन उपलब्द नहीं करा रही है इसलिए जुर्म का जवाब दिल्ली के लोग देंगे और मैं समस्ता हूं कि पचीस मई को जो उनके बेटे उनके लाल उनके भाई को जेल में डाला गया है केजरिवाल जी को जो जेल में डाला गया है उसका ज़वाब वोट से देंगे आज मैं सुमनात भारती जी के लिए प्रचार करने आया था और दोनों जगों पे बहुत जبرदस्त उत साह दिखा और ये तो खुद मुख्यмен्त पत्रकार जानते हैं केजरिवाल जी को, जितने भी लोग उनको जानते हैं, वो ये इस बात को जानते हैं, कि अर्विन केजरिवाल जी इंसुलिन लेते हैं, 54 यूनिट इंसुलिन वो लेते थे, तो आज से नहीं ले रहे हैं इंसुलिन, तो बरसों से ले रहे हैं वो, अब कि बीजेपी के लोगों से कहना चाहता हूं, इतनी नफरत, इतनी धुर्भावना, बीमारी के साथ इतना खिलवार, यह अच्छी बात नहीं है, हमारे ग्री मंतरी को भी सुगर है, हमारे रास्टियत देख्ष, बीजेपी के जो हैं, नड़्डा साहब उनको भी सुगर है, मैं क्यों कामना कर रहे हैं कि अरविन केजरिवाल का जीवन चला जाए, क्यों इस तरीके से बेवार कर रहे हैं, यह ठीक नहीं है, क्या यही भारती संस्कृती है, यही आर एसस की साखा में सीकते हैं, बीजेपी वाले, जिस तरह से केजरिवाल की बीमारी का मार्णा जाए है,